Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। आज का टॉपिक है सिंघाड़ा। पानी में उगने वाला सिंघाड़ा पाइल्स को करता है ठीक। सिर्फ व्रत ही नहीं, इस तरह भी खा सकते हैं सिंघाड़ा। सिंघाड़े को आप कच्चा भी खा सकते हैं, वही कुछ लोग इसे उबल कर खाते हैं तो कुछ लोग इसकी सब्जी खाना पसंद करते हैं। पानी में उगने वाला सिंघाड़ा सर्दियों में ज़्यादा बिकता है। इसे खाने से शरीर को कई लाभ होते हैं। व्रत में अपने अक्सर सिंघाड़े यानी Water Chestnut के आटे की पूरी टिक्की ज़रूर खाई होगी। जी हाँ, ये हम उसी सिंघाड़े की बात कर रहे हैं। उसकी मांग उपवास के समय बढ़ जाती है। सिंघाड़ा एक मौसमी फल है जो पानी में पैदा होता है और इसका आकार त्रिकोण होता है। सर्दियों के मौसम में लोग सिंघाड़े को उबलकर खाना पसंद करते हैं। आपको बता दें, सिंघाड़ा पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। हल्के कांटेदार इस फल को खाने से बहुत सी बीमारियां दूर होती है। इसमें विटामिन के साथ साथ कई न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो शरीर के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। आइए आपको बताते हैं सिंघाड़ा खाने के क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। सिंघाड़े में vitamin A, phosphorus, vitamin C, manganese, carbohydrate, fibre, iodine और मैग्नीशियम पर्याप्त मात्रा में होता है। अगर आपको दिल संबंधी कोई बीमारी है तो सिंघाड़ा खाना आपके लिए बेहद लाभकारी है। वही ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियों में सिंघाड़ा रामबाण दवा है। सिंघाड़ा कई रंगों में आता है, जैसा हरा, लाल, काला। अगर आपके गले में खराश है या सूजन है, गला बैठा हुआ है, आपको बोलने में दिक्कत हो रही है या फिर टॉन्सिल जैसी कोई समस्या हो गई है तो सिंघाड़े को उबालकर नमक के साथ खाएं। आप चाहे तो बाज़ार से सिंघाड़े का आटा लेकर उसे दूध में मिलाकर पी सकते हैं, इससे भी गले को काफ़ी आराम मिलेगा। सिंघाड़े में आयोडीन की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। साथ ही इसमें मैंगनीज जैसे मिनरल्स थायराइड और घेंघा रोग की रोकथाम में अहम भूमिका निभाते हैं। बहुत से लोग कच्चे सिंघाड़े की सब्जी भी बनाकर खाते हैं, इससे पाइल्स में आराम मिलता है। कच्चे सिंघाड़े को आप यूं भी छीलकर खा सकते हैं। अगर आपको एसिडिटी की समस्या रहती है या फिर गैस ज़्यादा बनती है तो सिंघाड़ा आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसे खाने से एसिडिटी ख़त्म हो जाती है। अगर भूख नहीं लगती है तो सिंघाड़ा खाने से आपको अच्छी भूख लगेगी। तो गाइज़, आज की video मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।